हेलो एंड welcome प्यारे साथियों। तो लास्ट क्लास में हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ा था, जिसमें हमने सारे बेसिक जो फंडामेंटल टर्म्स हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मतलब प्रकाश विद्युत प्रभाव से संबंधित, उन सब पे हमने काफ़ी डिटेल से चर्चा की थी और सारे ग्राफिकल नोटेशंस को, थ्योरेटिकल टर्म्स को, सबको हमने अच्छे से डील किया था। आज की क्लास में जैसा कि मैंने पिछले क्लास में ही बताया था कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्चुअल में आपको पता होना चाहिए कि जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्रकाश विद्युत प्रभाव है ना, इसकी कहानी बड़ी रोचक रही है। ये मैक्सवेल प्लांक के क्वांटम थ्योरी से एक्चुअल में आया था, इसका एविडेंस मिला था। पहले क्या हुआ था ना, आज से मान लो 400-500 साल पहले अगर चले जाओ, आइजक न्यूटन के टाइम पे चले जाओ, गैलीलियो गैलीली कोपरनिकस का जब जमाना था, तो उस टाइम जो लाइट था ना, लाइट को आप सब लोगों को पता है, लाइट उस टाइम science इतना डेवलप तो था नहीं, तो लाइट को ना पार्टिकल माना जाता था, क्योंकि भैया अगर कटोरे को धूप में रखोगे तो कटोरा तो गर्म होगा, तो कोई ऑब्जेक्ट धूप में गर्म होता है, ये कैसे जस्टिफाई हुआ? When some object strike with it, जब उससे कोई दूसरा पदार्थ जो है वो आके क्या करे, टकराए। इसलिए लाइट को क्या माना गया, मैटर माना गया, एक ऑब्जेक्ट माना गया, ऐसा मैटर जिसको हम देख नहीं सकते, इसलिए हम उसको ऑब्जेक्ट नाम दे दिए, ठीक है। बट बाद में ये उसको पार्टिकल नाम दिया गया, ठीक है, देख नहीं सकते मतलब पार्टिकल। बाद में ये बात पता चली कि पार्टिकल तो एक एंड से दूसरे एंड में आना जाना या एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आना जाना करते नहीं है, पर लाइट तो करता है भैया। लाइट प्रिज्म से जाके सात रंगों में निकलता है, लाइट कांच की दीवार को पार करके अंदर आ पाता है, तो ये किसी पार्टिकल का नेचर तो था नहीं। एक मीडियम से दूसरे मीडियम तक आने जाने की जो स्ट्रेंथ है, जो कैपेबिलिटी है, वो केवल वेव के पास है, केवल किसके पास है, तरंग। इसलिए लाइट को तरंग माना जाने लगा। बाद में science और ज़्यादा अपडेट हुआ और क्वांटम फिजिक्स दुनिया के सामने आया, जिसके फादर थे मैक्सवेल प्लांक। और मैक्सवेल प्लांक का जब क्वांटम थ्योरी आया ना, देखो दुनिया ने एक्सेप्ट कर दिया था कि लाइट क्या है, वेव है, लाइट क्या है, एक तरंग है। परंतु प्लांक थ्योरी से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का कॉन्सेप्ट आता है और वो लाइट के पार्टिकल नेचर को रिप्रेजेंट करता है। कैसे पार्टिकल नेचर को रिप्रेजेंट करता है? तो लास्ट क्लास में आपने ये सारी बातों को पूरे डिटेल से समझा था कि अगर एक मटेरियल है, मैटर है, और उस पर अगर लाइट पार्टिकल्स आके क्या करे, स्ट्राइक करे, है ना, लाइट पार्टिकल्स आके क्या करने लगे, स्ट्राइक करें, तो ऐसे में आप सभी जानते हैं कि मेटल के सरफेस पे मिलियंस ऑफ मिलियंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वो सारे इलेक्ट्रॉन्स इस फोटॉन से एनर्जी मिलेगा इनको, और वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे, यहाँ से जंप कर जाएंगे, सरफेस से जंप करेंगे और बाहर रिलीज हो जाएंगे। आ रही बात है समझ में, है ना जी। यहाँ मिलियंस ऑफ मिलियंस पूरे इलेक्ट्रॉन्स भरे पड़े हैं और ये इलेक्ट्रॉन्स जब रिलीज होते हैं तो इन्हीं इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन फ्री टू मूव होते हैं ना, मतलब गति करने के लिए मुक्त होते हैं, और इन्हीं मुक्त इलेक्ट्रॉनों से किसका निर्माण हो जाता है? विद्युत धारा का। इस पूरे प्रोसेस को ही, इस पूरे प्रोसेस को ही जिसमें फोटॉन्स आ रहे हैं, फोटॉन्स को ही आप लोग एक और नाम देते हो क्वांटा। फोटॉन्स को क्या नाम देते हैं? क्वांटा। जिसकी एनर्जी आप सब लोग को पता है, इसकी जो एनर्जी होती है वो फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। बिकॉज ये मैक्सवेल प्लांक के थ्योरी से आया था, इसलिए प्रोपोर्शनैलिटी सिंबल हटता है ना, तो एक कांस्टेंट हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं, और इसी कांस्टेंट को हम लोग क्या नाम देते हैं? Planck's constant. क्या कहेंगे? Planck's constant. इसकी वैल्यू आप हमेशा याद रखेंगे, दिस इज 6.63 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, यूनिट आता है जूल सेकेंड। बाकी ई क्या है? तो भैया ई एनर्जी है और फ्रीक्वेंसी है अपना न्यू। मैं कहना क्या चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं कि आप सबने ये बात पहले भी मैंने पढ़ाई हुई है कि अगर एच म्यू की एनर्जी लेकर कोई एक फोटॉन्स हमारा आ रहा है, एक पैकेट्स के फॉर्म में आते हैं ना क्वांटा या फोटॉन्स, और उसी एनर्जी के पैकेट्स को ही हम लोग क्या नाम देते हैं, मैक्सवेल प्लांक के हिसाब से क्वांटा या फोटॉन्स का नाम देते हैं। तो आइंस्टीन ने क्या कहा था अकॉर्डिंग टू आइंस्टीन इक्वेशन, ठीक है, आइंस्टीन के समीकरण से, आइंस्टीन के समीकरण से, समीकरण से कि भैया जो भी एनर्जी आती है ना, जो भी एनर्जी आती है फोटॉन्स से, जो भी एनर्जी आती है जब वो किसी मेटेलिक सरफेस से टकराती है, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का कॉन्सेप्ट लगने वाला है। ये मान लो पूरा मेरा मेटल है ना, ये पूरा मेटेलिक सरफेस है, इसलिए दैट्स वाई मैं ऐसा कर दे रहा हूँ, ठीक, ये मेटेलिक सरफेस है। तो आइंस्टीन की इक्वेशन से ये बात दुनिया को सामने आई थी कि कभी भी फोटॉन्स की एनर्जी मेटल की जैसे जब स्ट्राइक करती है तो ये एनर्जी दो फॉर्म में क्या होती है, बढ़ जाती है। और वो दो फॉर्मेट कौन-कौन से हैं तो ध्यान से समझेंगे सभी लोग। एक तो पहला आप लोग का वो जो हमारा इलेक्ट्रॉन है ना, वो जो अंदर सरफेस के अंदर है, उस इलेक्ट्रॉन को क्या करना है, बाहर लाना है। तो उसी एनर्जी को हम लोग थ्रेशोल्ड एनर्जी, दहलीज ऊर्जा का नाम देते हैं। और आपको पता है मेटल के केस में थ्रेशोल्ड एनर्जी और वर्क फंक्शन दोनों आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। ये बात हमने पढ़ रखी है। ये पूरा का पूरा हिस्सा हमारा क्या है, एक मेटल है भैया, ये है हमारा मेटल। तो मेटल के केस में हम सभी लोग जानते हैं कि जो वर्क फंक्शन होता है और जो थ्रेशोल्ड एनर्जी होती है वो आपस में बराबर होती है। ये बात आप सबने पढ़ रखा है कि वर्क फंक्शन को फाई से रिप्रेजेंट करते हैं और थ्रेशोल्ड एनर्जी को एच म्यू नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। जहां म्यू नॉट क्या है भाई, इसकी वैल्यू जान लो, ये दहलीज आवृत्ति है ना, या इसी को दहली आवृत्ति थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के नाम से जानेंगे। क्या कहेंगे, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। और अगर म्यू बस बोल दिया रहता तो ये नॉर्मल फ्रीक्वेंसी है, मतलब कि फोटॉन की फ्रीक्वेंसी। ये क्या है भैया, आने वाले फोटॉन की फ्रीक्वेंसी। छोटी छोटी बातें हैं, आने वाले फोटॉन की आवृत्ति है ये frequency of photons, upcoming photons या इंसिडेंट फोटॉन की आवृत्ति म्यू से रिप्रेजेंट होगी। और जहां म्यू नॉट लग गया तो वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, मतलब वो मिनिमम अमाउंट ऑफ फ्रीक्वेंसी जिससे कम एनर्जी अगर पाएगा हमारा इलेक्ट्रॉन, वो बाहर नहीं निकल पाएगा। बाहर निकालने के लिए, इसको सरफेस से बाहर जंप करा देने के लिए जितनी मिनिमम एनर्जी या फ्रीक्वेंसी की रिक्वायरमेंट है वही उसकी दहली आवृत्ति मतलब थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के नाम से जानी जाती है। ऐसे ही आपने ये भी पढ़ रखा होगा कि जो लैम्डा है, ये लैम्डा क्या है? वेवलेंथ ऑफ फोटॉन। इसे हिंदी में बोलेंगे this is wavelength of photon, मतलब फोटॉन का तरंग दैर्ध्य। ओके, और अगर यही लैम्डा नॉट लिख दिया जाए तो अब ये क्या पढ़ाएगा भैया? Wavelength of electron, wavelength of electron या थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के नाम से भी जान सकते हो। तो मैंने कहा था कि भैया, मैंने नहीं कहा था, आइंस्टीन जी ने कहा था कि जो भी एनर्जी फोटॉन लेकर आ रहा है ना, ये जो एनर्जी फोटॉन लेकर आ रहा है, ये एनर्जी एक्चुअल में दो फॉर्म में बढ़ जाएगी। पहला फॉर्म क्या होगा, आने वाली जो एनर्जी है एच म्यू, फोटॉन की जो एनर्जी है, मैं यहाँ पर पहले वर्ड्स में लिख दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप समझना, फोटॉन की जो ऊर्जा है ना, ये दो भाग में बढ़ती है, यही आप लोग को समझना है। फोटॉन की ऊर्जा दो भाग में बढ़ जाएगी और वो दो भाग कौन कौन है, तो पहले इस मेटल के सरफेस की इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना है। मान लो फोटॉन 100 जूल से आया, कितने जूल से आया, 100 जूल से आया, और यहाँ पर इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए चाहिए अपने को 10 जूल। कितना चाहिए, 10 जूल। तो 100 जूल अगर आप लेकर आ रहे हो तो आराम से 10 जूल दे के उसको बाहर निकाल दोगे। बाहर निकालने में जो ऊर्जा निकलती है उसे हम लोग क्या नाम देते हैं, कार्यफलन। इंग्लिश में क्या बोलेंगे, वर्क फंक्शन। प्लस, प्लस जब ये 10 जूल से बाहर निकल गया, आया था 100 जूल से, बाहर निकलने में खर्च हुआ 10 जूल, बचा है ना अभी भी 90 जूल। वो 90 जूल किस फॉर्मेट में स्टोर होगा, तो वो जो इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा ना, अब उसके पास 90 जूल की एनर्जी है, तो वो इधर उधर भागेगा, भागेगा मतलब मोशन करेगा, और मोशन करेगा तो जो एनर्जी स्टोर होती है उस एनर्जी को हम लोग क्या नाम देते हैं, काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ पर एक और एनर्जी जुड़ेगी, वो है काइनेटिक एनर्जी। फॉर एग्जाम्पल 10 जूल अगर वर्क फंक्शन है, काइनेटिक एनर्जी फिर कितना होगा, 90 जूल। दोनों को मिला के फोटॉन की जो एनर्जी है वो कितनी होगी, 100 जूल। आए बात समझ में? इसे इंग्लिश में भी लिखना चाहो, this is energy of photon. चलो लैंग्वेज का कोई सीन नहीं रहेगा, थोड़ा हिंदी वाले भी इंग्लिश मगर सीखा करो, ठीक है। इक्वल्स टू हो जाना है हमारा ये वर्क फंक्शन plus kinetic energy, गतिज ऊर्जा। चलो अब इसका अगर मैं मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखूंगा तो फोटॉन्स की एनर्जी क्या है भैया, एच म्यू है। वर्क फंक्शन क्या है सर, फाई है, प्लस काइनेटिक एनर्जी सब लोग को पता है हाफ एम वी स्क्वायर होता है। चलो अभी ध्यान से उसको देखेंगे थोड़ी देर में। यहां तक के टर्म्स क्लियर है ना सबको? चलिए मैं इस इक्वेशन को एक बार और लिख दे रहा हूं। आइंस्टीन से जो रिजल्ट आया कि H mu is equals to हमने लिखा था work function plus of kinetic energy. Simply see this, बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है क्योंकि ये। अब प्यारे साथियों आपको समझना है, अगर बात होगी किसकी, मेटल की, किसकी बात हो रही है, मेटल के लिए। मैंने आप सबको बता दिया था पहले के क्लास में ही कि भैया जो वर्क फंक्शन है, कार्यफलन है, उसका काम क्या होता है, तो धातु के अंदर पड़े हुए एक इलेक्ट्रॉन को सतह तक लाने में, उसके सरफेस तक लाने में जो एनर्जी हम लोग को खर्च करनी पड़ती है उसे हम उसके वर्क फंक्शन, कार्यफलन के रूप में जानते हैं। और थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होता है, तो थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होता है कि मेटल के सरफेस से, सतह से किसी एक इलेक्ट्रॉन को बाहर मुक्त करने के लिए जो एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है वो उसकी थ्रेशोल्ड एनर्जी, दहलीज ऊर्जा के नाम से जानी जाती है। दोनों में अंतर जरूर है, बट जब बात होगी मेटल्स की, किसकी बात होगी, मेटल्स की, तो यहां पे वर्क फंक्शन और थ्रेशोल्ड एनर्जी आपस में बराबर होता है। ये बात मैंने आप लोग को बहुत पहले ही सिखा रखी थी, क्योंकि मेटल के सरफेस के सारे इलेक्ट्रॉन मोस्टली कहाँ है, मेटल में सरफेस पे ही है। तो सरफेस के इलेक्ट्रॉन को बस बाहर निकालना है, वही आपका कार्यफलन भी है, वही आपकी दहलीज ऊर्जा भी है, बट दोनों में फर्क होता है। और मैंने बताया तो ये वर्क फंक्शन केवल मेटल के लिए काम करे जरूरी नहीं है, ये नॉन मेटल, सेमी मेटल सबके लिए काम कर सकता है, ठीक है। ये नेचर, नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करता है। तो किस पे डिपेंड करता है, नहीं करता, ये सब बातों को तो हम लोग पहले से ही डील कर चुके हैं। तो प्यारे साथियों यहाँ पर डाटा रखो तो, तो this is H mu is equals to हमें क्या मिल रहा है, H mu naught plus of kinetic energy, है ना। तो यहां से आप लोगों को काइनेटिक एनर्जी के बड़े सारे फॉर्मूले मिलेंगे। देखो अगर मुझे केवल काइनेटिक एनर्जी चाहिए होगा मेरे प्यारे साथियों, तो वो क्या हो जाएगा, इसको इधर भेज दो, या मैं इसी चीज को राइट में ऐसा लिख सकता हूं H mu minus H mu naught. ये दैट क्लियर एवरीवन? भैया ये प्लस वाला इधर आके माइनस हो गया ना, बस लेफ्ट की चीज को मैंने राइट में और राइट की चीज को लेफ्ट में लिख दिया है, दैट्स ऑल। सब के सब अपने आप में एक एक रिजल्ट बनते जा रहे हैं ना जी, सब के सब रिजल्ट हैं। ये भी एक फॉर्मूला है, जगह के हिसाब से हम लोग यूज करेंगे, ये भी एक फॉर्मूला ही है। अब ध्यान देना कि हमें पता है, हमें क्या पता है कि भैया जो फ्रीक्वेंसी होता है वो सी बाई लैम्डा होता है, ये भी एक फॉर्मूला है, frequency is equals to C by lambda. तो प्यारे साथियों जब आप इस फॉर्मूले को यहाँ पर एग्जीक्यूट करोगे फ्रीक्वेंसी की जगह पे, तो अब काइनेटिक एनर्जी का एक नया फॉर्मूला मिलेगा in terms of wavelength, lambda के टर्म्स में। एच एच दोनों में से कॉमन हो गया था, है ना जी। हमें क्या मिला था, म्यू माइनस म्यू नॉट, मतलब यहां पर एच कॉमन है, ये हो गया C by lambda minus C by lambda naught.
है जी। तो एच सी कॉमन अंदर में आ रहा है one by lambda minus one by lambda naught. अब लैम्डा और लैम्डा नॉट क्या है, ये बात तो अब आप लोगों को क्रिस्टल क्लियर हो ही चुकी होगी कि भैया लैम्डा क्या है। लैम्डा है आप लोग का वेवलेंथ, किसका, फोटॉन्स का। और लैम्डा नॉट क्या है प्यारे साथियों, तो लैम्डा नॉट अभी आप लोग अच्छे से जानते हो कि भैया लैम्डा नॉट जो है हमारा वो वेवलेंथ है। किसका वेवलेंथ, तो जो इलेक्ट्रॉन एमिट कर रहे हैं उसका वेवलेंथ। तो आपने काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला फ्रिक्वेंसी के टर्म में भी सीख लिया, आपने काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला वेवलेंथ के टर्म में भी सीख लिया। अब चाहोगे अगर वेलोसिटी पूछ दिया जाए हमसे, क्या पूछ दिया जाए, वेलोसिटी। चलो यही वाला इक्वेशन यूज करता हूं मैं, ध्यान देना। ये वाला इक्वेशन अगर मैं यूज कर रहा हूं तो हमें साफ साफ दिखता है कि भैया जो काइनेटिक एनर्जी आ रही है वो H mu minus H mu naught use हो रही है। Kinetic energy is equals to क्या कह रहा हूं मैं, H mu minus H mu naught. और आप सबको पता है kinetic energy is nothing but this is half m v square equals to क्या हो रहा है, एच कॉमन करके फोटॉन्स की फ्रीक्वेंसी माइनस थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। यहां से अगर मेरे प्यारे साथियों अगर केवल वेलोसिटी निकालना रहे हम लोग को, मतलब अगर मैं we square चाहूंगा तो ये टू ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऊपर में एच भी आएगा, ये मास जो मल्टीप्लाई है वो डिवाइड हो जाएगा और अंदर में फ्रीक्वेंसी माइनस फ्रीक्वेंसी नॉट आएगा। तो अगर मुझे केवल वेलोसिटी का फॉर्मूला चाहिए तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या मिलेगा, रूट में टू एच अपॉन में एम, है ना जी। ये आया हुआ सवाल है ना, ये इंडिया के डिफरेंट एग्जामिनेशन में डायरेक्ट ये फॉर्मूला पूछ चुका है, तो कोई कंफ्यूज करने वाला फॉर्मूला है ही नहीं। अगर आपने फिजिक्स को जाना है, समझा है, आपको फिजिक्स को रिलेट करने आता है, तो आप एक फॉर्मूले से ही दूसरे फॉर्मूला, दूसरे फॉर्मूले से तीसरा फॉर्मूला ऐसे जनरेट कर सकते हैं। Is that clear everyone? यहां से रिलेशन साफ दिख रहा है कि जो वेलोसिटी पर्टिकुलर जो भी वेलोसिटी है, किसकी वेलोसिटी, ये वेलोसिटी किसकी है सर, एमिटेड इलेक्ट्रॉन की है। जो इलेक्ट्रॉन मुक्त हुआ है ना, ये उसी की गतिज ऊर्जा थी ना भाई। फोटॉन की तो काइनेटिक एनर्जी आप ले नहीं रहे थे, उसका तो एनर्जी सीधे एच, एच म्यू से रिप्रेजेंट कर दे रहे थे। ये जो इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहा है, एमिटेड इलेक्ट्रॉन है, या उसी को अपन फोटो इलेक्ट्रॉन के नाम से जानेंगे, ये उसकी वेलोसिटी है जो मास के स्क्वायर रूट के क्या है, इनवर्स प्रोपोर्शनल है, और फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर रूट के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो ये रिलेशन भी पूछ देता है, और ये जैसे रिलेशन पूछेगा अच्छे अच्छे लोग घबराने लगते हैं। तो मैंने इतने सारे आपको फॉर्मूलाज करा दिए, चलो अब कुछ थ्योरेटिकल टर्म्स को भी देख लिया जाए, ठीक है। तो देखो बस थ्योरेटिकल टर्म्स में, जैसे ये प्रकाश विद्युत प्रभाव का सेकंड लेक्चर है ना, पहला लेक्चर हमने एक एक जो टर्मिनोलॉजीज हैं उन सब पे बात कर लिया था।
तो पहला यही है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम क्या-क्या हैं। तो इसमें जितनी भी चीज़ें लिखी गई हैं एक एक पॉइंट आप लोग को एक्सप्लेन किया जा चुका है। ओके, चलिए वही नियम ही है, बस मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूं ताकि आप लोग को पीडीएफ नोट्स मिल जाए। बाकी आप पूरा लाइन पढ़िए और आप पाएंगे कि अगर आपने पिछला वीडियो अच्छे से देखा है तो हम इन सारी चीज़ों को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। चलो अब नेक्स्ट है आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण। तो भैया मैंने आइंस्टीन का फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन में भी आपको सीधे सीधे अभी एक्सप्लेन कर दिया कि जो आइंस्टीन ने कहा था कि फोटॉन्स की जो एनर्जी आती है वो छोटे-छोटे बंडलों से मिलकर बनी होती है और इन्हीं बंडलों को हम लोग फोटॉन या क्वांटा के नाम से जानते हैं। और प्रकाश का उत्सर्जन हो या अवशोषण इन्हीं फोटॉन्स के रूप में होता है। जैसे सूरज से हमको पता है ऊर्जा उत्सर्जित होती है, तो सूरज से जो एनर्जी धरती को मिल रही है, आप सबको पता है पृथ्वी पर ऊर्जा का स्रोत सूर्य है, तो सूर्य से जो हमको ऊर्जा मिल रही है ना वो फोटॉन, फोटॉन्स के फॉर्म में मिल रही है, पैकेट्स के फॉर्म में मिल रही है, जिसको फोटॉन या क्वांटा का नाम देते हैं। और ये फोटॉन और क्वांटा भी अपने आप में नए विद्युत चुंबकीय तरंग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के एग्जाम्पल में आते हैं, तो याद रखना ये बात। और ये कंटिन्यूअस नहीं होता, ये तो खैर पता है आपको, वो पैकेट्स के फॉर्म में है ना। अच्छा, प्रत्येक फोटॉन की एक निश्चित ऊर्जा होती है और ये ऊर्जा को आपने किसी क्वेश्चन से लेना है भैया, तो ये हम लोग E directly proportional to frequency होता है, या इसी को अपन E equals to H mu से भी रिप्रेजेंट कर देंगे, जहां H क्या है, H है भैया प्लांक कांस्टेंट, इसी को अनुपाती कांस्टेंट या प्लांक नियतांक के नाम से जानते हैं। और इसकी वैल्यू भी मैंने आप लोग को लिखवा रखी थी सर, 6.63 10 की पावर माइनस थर्टी फोर जूल सेकेंड। एकदम वैल्यू रटा जाना चाहिए क्योंकि आगे सवालों में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है ये वैल्यू। चलो अब बाकी आइंस्टीन ने कहा, जो कहा था, जिसको अभी अभी हमने देखा कि जो भी फोटॉन से एनर्जी लेकर आ रहा है ना, वो जो एनर्जी है वो दो फॉर्म में बढ़ जाता है। एक एनर्जी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को सतह से निकालने में खर्च होना है, मतलब कि ऊर्जा का एक भाग धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन को हटाने में व्यय होता है। इस ऊर्जा को धातु का कार्यफलन कहते हैं। इंग्लिश वाले लिख लेंगे, um, total energy of photons is now distributed in two forms. The first one, पहला one, is called as the work function or threshold energy, which is the minimum energy required to remove an electron from the surface of the metal. The second form of energy, जिसे हिंदी में लिखा गया है, ऊर्जा का जो शेष भाग बच जा रहा है वो उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉन को गतिज ऊर्जा देने में व्यय होगी। मतलब the second form of energy is now centralized in the form of kinetic energy of emitted electron. जो बाहर इलेक्ट्रॉन निकल गया ना, उसके पास जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो बची हुई ऊर्जा होगी। जैसे मैंने बताया ना, 100 जूल से फोटॉन आ रहा है, 10 जूल लगा उसको इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में, बाकी का 90 जूल जो बच गया ना वो क्या है, काइनेटिक एनर्जी में स्टोर हो जाएगा।
इनिशियल और फाइनल आपस में क्या है, सेम है। इसी को तो हम लोग ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। तो अगर सवाल आपसे ये पूछ दे कि आइंस्टीन का समीकरण निम्न में से किस सिद्धांत का पालन करता है, और ऑप्शन में आपको ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत दिख रहा है, concept of, uh, conservation of energy दिख रहा है, तो आप उसको टिक लगाइएगा, क्योंकि आइंस्टीन का इक्वेशन उसको अप्लाई करता है। चलो अब थ्योरेटिकल बातें हो चुकी हैं प्यारे साथियों, अब आ जाते हैं थोड़े न्यूमेरिकल्स पे। तो न्यूमेरिकल्स में चलो ध्यान से देखना, एक एक न्यूमेरिकल बहुत खूबसूरत होता है, सेलेक्टिव क्वेश्चंस है, आपके कई सारे एग्जाम्स में आए हुए भी सवाल रहते हैं। आपसे बोल रहा है वेवलेंथ दे रखा है, लैम्डा की वैल्यू दे रखा है, कितनी दे रखा है भैया, चार हजार एंगस्ट्रॉम। चार हजार एंगस्ट्रॉम को अगर मैं चाहूं तो चलो इसे फोर इंटू टेन की पावर थ्री लिख सकता हूं चार हजार को, और एक एंगस्ट्रॉम जो होता है प्यारे साथी वो टेन की पावर माइनस टेन मीटर होता है। तो जब अच्छे से सॉल्व किया गया, अ, देखो फोटॉन है ना, तो फोटॉन है तो लैम्डा बस लिखना, लैम्डा नॉट मत लिखना। फोटॉन का वेवलेंथ लैम्डा होता है, फोटॉन की फ्रीक्वेंसी केवल म्यू होती है। जहां, अ, इलेक्ट्रॉन की बात होने लगी, मैटर की बात होने लगी, वहां पर नॉट लगा देना, म्यू नॉट, लैम्डा नॉट, ऐसा। तो आप पाए, आपने पा लिया कि जो फोटॉन की जो टोटल एनर्जी आ रही है सर वो ये आ रही है। आपसे एनर्जी ही तो पूछा है, एनर्जी हमने पढ़ा था, ये प्लांक ने इक्वेशन दिया और इस रिलेशन दिया, इस रिलेशन से ये इक्वेशन बन गया। अच्छा ये जो इक्वेशन है यहीं से हमने एक और नया रिजल्ट समझा कि जो फ्रीक्वेंसी है वो कुछ नहीं है, सी बाई लैम्डा है सर, तो कोई दिक्कत नहीं है भैया, यहाँ पर रखना था डाटा को। तो जो आने वाली एनर्जी है वो हो जाएगी H C by lambda. H की वैल्यू जन्म जन्म से पता चल चुकी है भैया, इतनी होनी है, सबको एसआई यूनिट में लेना ना। सी की वैल्यू भी आपको पता होती ही है, प्रकाश की चाल थ्री इंटू टेन की power eight metre per second divided by wavelength, this is four into ten की पावर माइनस सेवन। तो इसको सॉल्व कर लो। कैसे सॉल्व करोगे, देखो ये चार है और ये दो का पहाड़ा पढ़ दो तो ये दो, दो तिहाई छः और दो तिहाई छः, मतलब थ्री पॉइंट थ्री के आसपास उड़ा दिया। यहाँ टू बचा हुआ है अभी भी नीचे, अब फिर से इस टू से इसको काट दूंगा तो ये वन पॉइंट सेवन या वन पॉइंट सिक्स के आसपास उड़ जाएगा। वन पॉइंट सेवन थोड़ा बढ़ा के ले ले रहा हूं क्योंकि हमने पॉइंट थ्री को तो कंसिडर भी नहीं किया था ना, थोड़ा बढ़ा दिए। तो वन पॉइंट सेवन का थ्री में मल्टीप्लाई हो रहा है तो भैया सत्रह तिहाई इक्यावन होता है ना, तो ये लगभग लगभग आप लोग को फाइव पॉइंट वन के आसपास आंसर देगा, पर एक्चुअल आंसर जो आप लोग को लेना रहेगा वो कितना आएगा, this is four point nine five, five point one की जगह पे four point nine five into ten की पावर को बैलेंस करना है। तो टेन की पावर में ध्यान सुनो, ये जो माइनस सेवन है ये ऊपर आके प्लस सेवन हो जाएगा, प्लस एट पहले से है, आठ और सात पंद्रह हो गया, टेन की पावर पंद्रह लिख देता हूँ भाई, ये है टेन की power minus thirty four into यहाँ पर आ रहा है टेन की पावर फिफ्टीन, बढ़िया से सॉल्व करोगे तो जो एनर्जी आ रही है वो नियर अबाउट 4.91 या 5 मान लेना चलेगा भाई, 4.95 के बराबर ही है, इंटू टेन की पावर क्या होगा, माइनस उन्नीस जूल। आया बात समझ में? ये आप लोग की क्या आ गई, फाइनल वैल्यू ऑफ एनर्जी आ गई। अरे माइनस चौंतीस और पंद्रह आपस में जोड़ो, माइनस टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल आ रहा है। तो सिंपल सा सवाल है, आराम से आपको डाटा पुटिंग और फॉर्मूला रटाने में हेल्प किया और आप सिंपली उसको सॉल्व करके आंसर ला पाओगे। धीरे धीरे हम सवाल का स्टैंडर्ड बढ़ाएंगे ना भाई, ठीक है। चलो अगला सवाल, अगला सवाल हमारे बीच में ये रहा। अच्छा, मैं इंग्लिश में भी सवाल रिपीट करूंगा तो आप बिल्कुल घबराएंगे नहीं। क्वेश्चन क्या पूछा है पहले उस पर आ जाओ। बोला धातु का कार्यफलन 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल है। The work function of metal is 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल। मतलब कि मैं पहला लाइन तो कर लूं पहले। हम लोग को क्या दे रखा है प्यारे साथियों, हमको वर्क फंक्शन दे रखा है जिसकी वैल्यू है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल। धातु की सतह को जब 6400 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश से प्रदीप्त किया जाता है, if the surface of metal, if the surface of metal, uh, uh, if the ray of wavelength uh, 6400 angstrom incident on the surface of metal, आगे सवाल को पढ़ो तो निकले हुए पदार्थ इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम ऊर्जा कितनी होगी? Then what will be the maximum energy of removed electrons, ये आपसे पूछा गया है। एक बात बताओ, रिमूव्ड इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है वो एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर होगी? भाई इलेक्ट्रॉन मुक्त हो चुका है, सतह छोड़ चुका है, मतलब दहलीज ऊर्जा का काम, वर्क फंक्शन का काम खत्म हो चुका है। अब जो एनर्जी बचेगी ना, अब एनर्जी कौन सी एनर्जी है भाई? काइनेटिक एनर्जी है। आइंस्टाइन ने तो बोला था ना तीन एनर्जी, एक एनर्जी आएगी जिसे हम लोग फोटॉन्स की एनर्जी बोलते हैं, और दो एनर्जी जन्म लेंगी, एक है वर्क फंक्शन जिसे हम लोग थ्रेशोल्ड एनर्जी का नाम भी देंगे मेटल के लिए, और दूसरा हमारा कौन आता है, दूसरा हमारा आ जाता है काइनेटिक एनर्जी जो मुक्त हुए इलेक्ट्रॉन के अंदर संचित रहता है, है ना जी। तो यहां से हम समझ गए, हमको लेंथ दिया है, वेवलेंथ, किसका वेवलेंथ दिया है, आने वाले इंसिडेंट लाइट का, मतलब फोटॉन्स का। तो लैम्डा नॉट नहीं लगाना दोस्त, लैम्डा लगाना। और ये कितना दिया है, ये दिया है 6400 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। मतलब अपन चाहें तो इसको 64 फोर इंटू टेन की पावर टू इंटू टेन की पावर माइनस टेन मीटर भी लिख सकते थे, क्योंकि एक एंगस्ट्रॉम टेन की पावर माइनस टेन मीटर होता ही है। नील आर्मस्ट्रांग के नाम पे इसका यूनिट पड़ा था। आपसे फोटॉन की अधिकतम ऊर्जा पूछी गई है, मतलब एनर्जी कौन से फॉर्म में स्टोर होगी, तो काइनेटिक एनर्जी आपसे पूछा गया है। चलिए आइंस्टीन का समीकरण लगाइए, तो आइंस्टीन जी के समीकरण से के समीकरण को अगर हम लोग यूज करते हैं, वी यूज्ड आइंस्टीन इक्वेशन, तो आइंस्टीन के इक्वेशन से ये बात तो सबको पता चल गई थी। क्या पता चल गई थी कि sir H mu is equals to होता है सर फाई प्लस ई के, है ना जी, यही तो था आइंस्टीन का इक्वेशन, और क्या था। तो एक काम करना है, हम लोग को चाहिए ई के, हमको क्या चाहिए दोस्त, ई के चाहिए। तो ई के इज इक्वल्स टू मतलब kinetic energy is equals to क्या हो जाएगा sir, H mu minus phi होगा। अरे इसको इधर भेजते ना, माइनस लगता ना। अब मैं लेफ्ट की चीज को राइट में लिख दिया हूँ, राइट की चीज को लेफ्ट में लिख दिया हूँ, that's all, कोई दिक्कत नहीं है। तो प्यारे साथियों अब आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। एच सी फ्रीक्वेंसी, और फ्रीक्वेंसी इज इक्वल्स टू सबको पता है सी बाई लैम्डा होता है भाई। लैम्डा क्वेश्चन में दिया हुआ था, इसलिए इस फ्रीक्वेंसी को मैंने लैम्डा के टर्म में क्या किया, कन्वर्ट करवा दिया। तो यहाँ से जो हमारी फाइनल काइनेटिक एनर्जी आने वाली है वो क्या हो जाएगी, एच सी बाई लैम्डा। क्या हो गई, H C by lambda minus phi. अब वैल्यू रखना का काम करना है तो बहुत सरलता से सवाल बन जाएगी, और कैलकुलेशन वर्क में घबराना नहीं है। अभी देखो क्या बुम बुम करेंगे हम लोग, सेकेंडों में उड़ा के फेंक देंगे इसको। तो this is six point six three into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, ये एच की वैल्यू हो गई, इंटू थ्री इंटू टेन की power eight divided by lambda. Lambda की वैल्यू क्या है सर? सर ये है sixty four into sixty four into ten की पावर में माइनस एट आता। बात समझ में आ रहा है? तो मैं चाहता तो उसको सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर माइनस, देखो सिक्सटी फोर ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्सटी फोर इंटू टेन की पावर माइनस एट बचा है। चलो अब ध्यान देना, कैलकुलेशन करना है भाई। पॉइंट में आप आंसर ले सकते हो, पॉइंट का आंसर हमेशा अप्रॉक्स आता है, एग्जैक्ट आता ही नहीं है। इसलिए आप क्या करो, अप्रॉक्सीमेटली उड़ा दो। ये छह दशमलव चार को छह को छह दशमलव चार मान लिया और नीचे भी चौसठ है, दस में उड़ा दिया, कितने उड़ा दिया, दस में। अब तो कहानी सॉल्व हो गई, कहानी सॉल्व हो गई दोस्त। वैसे ये चौसठ था, ये छियासठ था, तो थोड़ा सा ज्यादा होगा, वन पॉइंट वन मान लो यार, उसमें थ्री का मल्टीप्लाई करोगे तो three point one, three point two के आसपास आंसर ले लिया। इंटू टेन की पावर को बैलेंस करना है, ये माइनस एट ऊपर जाके क्या हो जाए, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ टेन है और टेन की पावर क्या है, माइनस एट, मतलब टेन की पावर माइनस सेवन बचा, वो ऊपर आके प्लस होके इसके साथ पंद्रह हो गया, और यहाँ पर है मेरे पास, तो हम लोग को फाइनली कुछ ये आंसर मिल गया। यही हमारा क्या है, काइनेटिक एनर्जी का फाइनल वैल्यू है। ठीक है, तो सवाल सिंपल था, सवाल खूबसूरत था। आहा, एक मिनट एक मिनट, माइनस फाइव ही तो करना है दोस्त, ये तो आप भूल ही गए थे। अब फाइव की वैल्यू दी हुई है तो आपको माइनस करना पड़ेगा, इस बार, इस बार माइनस करना पड़ेगा, तब आपको टोटल काइनेटिक एनर्जी मिलेगी। फाइव की वैल्यू आपको जो क्वेश्चन में दी है उसको आपने यूज करना है, तो चलो हमने यूज कर दिया।
ठीक, तो अब आप यहाँ से बड़े प्यार से पा पाएंगे, है ना जी। अब तो बन गया ना सवाल। तो दोनों को माइनस कर दीजिए तो टेन की पावर माइनस नाइनटीन दोनों में क्या है, कॉमन है। और थ्री पॉइंट वन में से अपन वन पॉइंट सिक्स को माइनस कर रहे हैं, मतलब one point five, one point six के आसपास आंसर आ जाएगा। और क्या, अप्रोक्सीमेटली ले रहा हूं दोस्त, हो सकता है वन पॉइंट सेवन आ जाए, कोई सीन नहीं है, या वन पॉइंट एट आ जाए, तो भी आप लोग घबराना मत। ये आप लोग का क्या आएगा, अप्रोक्सीमेट आंसर। क्या है, अप्रोक्सीमेट आंसर, क्योंकि हम कैलकुलेटर तो यूज कर नहीं रहे। ऑप्शन में इसके आजू बाजू का ही दिखेगा, उसको क्लिक कर देना, कहानी खत्म। ठीक है, this will be the final answer. मैंने बार बार बोला ये अप्रोक्सीमेटली आंसर है ना, एग्जैक्ट का दावा नहीं कर रहा मैं, हम अगर उसके आसपास ही हो गए। चलो ये तीसरा क्वेश्चन क्या है भैया सवाल। तो सवाल ये कहता है कि एल्यूमिनियम, पहले इस सवाल को आप पढ़ो और अपने से प्रयास करो, जितना सीखे उतना आप ट्राई करने की कोशिश करो, देखो सवाल बन जाएगा, मुझे भरोसा है आप पे बन जाएगा। कर लिए ट्राई, बढ़िया, अब आगे मैच कर लेते हैं ना, बना लिए होंगे जिन लोग, सभी के सभी बधाई के पात्र हैं भाई। ऐसी ईमानदारी पढ़िए, बनाए रखिए, पढ़ते रहिए। चलो सवाल है एल्यूमिनियम का कार्यफलन, work function of aluminium was given by 4.2 electron volt. आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट को पहले तो तत्काल प्रभाव से जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और कभी भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना है तो कुछ नहीं है, एक इलेक्ट्रॉन जो है ना, इस इलेक्ट्रॉन के चार्ज को लाके मल्टीप्लाई करा दो दोस्त। और एक और हिदायत दे रहा हूं मैं, ध्यान से समझो, कभी भी कैलकुलेशन वर्क बीच में नहीं किया जाता है, ना फिजिक्स में ना फिजिकल केमिस्ट्री में, कहीं भी जहां न्यूमेरिकल आए, कभी भी कैलकुलेशन वर्क बीच में आप 4.2 का 1.6 से गुणा करा रहे हैं, waste of time, that will be totally waste of time. नहीं करना, इस काम से बचना है। कैलकुलेशन हमेशा लास्ट में, क्योंकि ना वहां बुम बुम होने में आसानी होती है, बीच में कैलकुलेट करोगे फिर डाटा इधर उधर हो जाएगा, फिर अलग से यहाँ भी टाइम, फिर वहां पर अलग कैलकुलेशन का टाइम, तो वेस्ट ऑफ टाइम है। और वो आपका टाइम जब वेस्ट होता है ना, तब आपकी जिंदगी का वेस्ट करने में काफी रहता है। आपसे पूछा गया है प्रकाश विद्युत प्रभाव के अंतर्कीय तरंग दैर्ध्य क्या होगा, what will be the wavelength of the photons, ये आपसे पूछा गया है। What will be the wavelength of photon, मतलब अपने को लैम्डा चाहिए, नहीं फोटॉन गलती से बोल दिया, बात एल्यूमिनियम की हुई है ना, तो what will be the wavelength of aluminium foil, ऐसा आपसे पूछा गया है। अरे कोई दिक्कत नहीं है, बात जब भी मेटल की होती है ना, तो मैंने आप लोग को बता रखा है कि मेटल के केस में, मेटल के केस में मेरे प्यारे साथियों, जो वर्क फंक्शन होता है वही थ्रेशोल्ड एनर्जी के बराबर होता है। तो आपको, आपको ध्यान से देखो यहीं पर, तो work function is equal to क्या हो जाएगा, H C by lambda naught. तो भैया यहाँ से लैम्डा नॉट का एक नया फॉर्मूला बन गया, मतलब wavelength of what, emitted electron, मतलब मुक्त होने वाले इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्ध्य है ये। ये हो गया H C upon phi. Data रख दो मेरे भाई, बन जाएगा सवाल। ठीक है, चलिए तो lambda naught is equals to क्या हो गया, एच की वैल्यू जन्म जन्म से पता है, लगा दो भाई, सी की वैल्यू भी पता है, लगा दो भाई, divided by phi. Phi is also known as, this is 4.2 into 1.6 into 10 की पावर माइनस नाइनटीन। अब मेरे प्यारे साथियों करना क्या है, ये देखो ये 1.6 है और ये 64 है, 4 में बूम से कर दिया, उड़ा दिया। 4 में एग्जैक्टली नहीं उड़ेगा पर मैंने उड़ा दिया। और ये 4 है और ये 4.2 है, ये भी 1 से उड़ा दिया। कर सकता हूं ना, पॉइंट में क्या ही लेना देना यार। तो आंसर अप्रोक्सीमेटली आप देख पा रहे हो आप 3 इंटू टेन की पावर दुनियादारी करके आंसर आएगा, मतलब वेवलेंथ जो अप्रोक्सीमेटली आएगा ये 2.8 2.9 के आसपास आप लोग का आंसर आएगा, ठीक है। तो मैं 2.9 ले रहा हूं, 3 से थोड़ा सा कम, ठीक, क्योंकि डिनोमिनेटर जब बड़ा होता है ना तो वैल्यू, फाइनल वैल्यू थोड़ी कम आ जाती है और कुछ सीन नहीं है। 10 की पावर बैलेंस करो तो ये देखो ये माइनस नाइनटीन ऊपर जाके इसके साथ 8 के साथ जुड़ के क्या कर दिया 27, क्या हो गया 10 की पावर प्लस ट्वेंटी सेवन, और प्लस ट्वेंटी सेवन और माइनस थर्टी फोर मिला जुला के क्या बचा 10 की पावर माइनस सेवन, क्या आएगा यूनिट मीटर। हो गया तो सवाल कितना तो सिंपल था भाई। Is that clear everyone? Simple है, सभी लोग को समझ में भी आ गया होगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ जाए। अब देखो सवाल बड़ा देख के घबराओ मत, सवाल प्यारा है, क्योंकि सवाल इसलिए प्यारा है प्यारे साथियों क्योंकि इस सवाल में आप 2 से 3 चीजों को एक साथ देख पा रहे हो, और ऐसे ही सवाल तो हम लोग हमारे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में बड़ा हेल्प करते हैं, है ना जी। सवाल क्या है कि धातु के एक तल पर 4000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश आपतित होता है जिसका कार्यफलन 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। इंग्लिश में लिटरेट कर दे रहा हूं। On a metallic surface photons of 4000 angstrom incident which uh, work function of metal is 2 electron volt. आपसे बोल रहे उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संभव गतिज ऊर्जा निकालना है, मतलब determine the maximum possible kinetic energy of emitted electrons. और दूसरा पूछा गया है दहली आवृत्ति का मान भी निकालिए। Then what will be the frequency of threshold, threshold frequency, what will be the value of threshold frequency. ये दो सवाल अपने को बनाने हैं, आराम से बना सकेंगे। खुद से ट्राई करो, पहले खुद से ट्राई कर लो, फिर उसके बाद तो अपन है ही, ठीक है। चलिए वीडियो रोक लीजिए, पहले स्वयं से प्रयास कीजिए, तभी पता चलेगा ना कि कैसी आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं कि नहीं, आप कॉन्सेप्ट को रिलेट कर पा रहे हो कि नहीं। Because physics, chemistry ये सब टफ सब्जेक्ट होते हैं दोस्त, ये science के सब्जेक्ट हैं। यहाँ पर हम चीज़ों को रट के काम नहीं चला पाएंगे, हमें चीज़ों को समझना होगा, फॉर्मूलों को रिलेट करने आना चाहिए, तब हम काम कर पाएंगे। तो चलो आ जाओ सवाल में। आपको एक धातु के तल का तल पर 4000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश आपतित होता है। मतलब ये प्रकाश का तरंग दैर्ध्य मतलब ये लैम्डा है, not lambda naught, lambda naught नहीं है, ये लैम्डा है। इसी को मैं चाहूंगा तो this is four into ten की पावर थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टेन मीटर लिखूंगा, क्योंकि एंगस्ट्रॉम था। तो हमें लैम्डा मतलब वेवलेंथ ऑफ फोटॉन मिल चुका है, वो कुछ हम लोग को ये मिला है इतना मीटर, फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर। आगे आपसे सवाल में बोल रखा था वर्क फंक्शन दिया हुआ है किसका, मेटेलिक सरफेस का, वो है दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो भैया दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को अपन one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल में कन्वर्ट कर सकते हैं। भैया कैलकुलेशन वर्क कभी भी बीच में नहीं करना, अभी तो पिछले सवाल में दिखाया था, कैलकुलेशन बीच में करते तो फंसोगे, टाइम दो दो बार वेस्ट होगा और आपका सवाल भी फंसेगा। हमने कैलकुलेशन वर्क बीच में नहीं किया, देखिए सामने आके कितना बुम बुम करके कैंसिल होके हमारा सवाल इजी बना दिया उसने, है कि नहीं। तो कैलकुलेशन वर्क कसम खा लो कभी बीच में नहीं करोगे। अब प्यारे साथियों आपको काइनेटिक एनर्जी चाहिए, क्या चाहिए, kinetic energy. Kinetic energy is equal to आप पढ़ रखे हैं H mu minus of phi, H mu, mu is H C by lambda minus phi. सारा डाटा आपके पास नोन है, आपको केवल डाटा पुटिंग का काम करना है और सीधे आपकी झोली में सवाल आ जाएगा। तो पहला जो सवाल हमसे पूछा था ना, एक काम करता हूँ दोस्त, थोड़ा जगह हम लोग को चाहिए इसलिए यहीं पे बनाता हूँ। जो पहला सवाल पूछा गया था उस पे आ जाओ, ये दिख तो रहा है ना सब लोग को। H is six point six three into ten की power minus thirty four, C is three into ten की power eight divided by lambda is what, that was four into ten की पावर माइनस सेवन। ठीक, इसको सॉल्व करोगे तो चार सोलह चौक चौंसठ होता है ना, तो ये वन पॉइंट सेवन या वन पॉइंट एट मान लो, वन पॉइंट सेवन मान लिया या वन पॉइंट सिक्स ही मान लिया, वन पॉइंट सिक्स सोलह चौक चौंसठ ऐसे काट दो ना धाए धाए, वन पॉइंट सिक्स में गया और वन पॉइंट सिक्स इंटू थ्री कितना होता है, वन, फोर्टीन पॉइंट ए, सोलह तीन अड़तालीस होता है। तो अपन यहाँ से साफ साफ समझ गए, क्या समझ गए दोस्त, कि अप्रॉक्सीमेटली, मोस्ट प्रोबेबल नहीं बोल रहा हूँ मैं, मैं बोल सकता हूँ कि अप्रॉक्सीमेटली हमारी जो काइनेटिक एनर्जी आ रही है ना वो 4.8, 4.9 के आसपास आ रही है, मतलब 5 मान लेना। तो 5 इंटू टेन की पावर में कितना बचेगा, तो सर ये माइनस पंद्रह, सॉरी माइनस सेवन ऊपर जाके प्लस सेवन होगा, आठ के साथ पंद्रह दे देगा और यहाँ पर चौंतीस तो है ही, तो this is four point eight into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल।
ये पहले सवाल का आपको जवाब मिल चुका है। आपसे पूछा गया था कि टोटल कितनी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पॉसिबल है, तो भैया इतनी पॉसिबल है। हो सकता है आपको कई बुक में आपको 5 दिख जाए, कैलकुलेशन करने से हो सकता है आपका 5.1, 5.2 आ जाए। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ अप्रॉक्स आंसर, ऑप्शन में हमको अलग अलग ऑप्शन दिखेगा, धाए से मारते बनेगा। अब सवाल की दूसरी कड़ी पे आते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या था? सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था दहलीज आवृत्ति निकालनी है, ये चाहिए आपको। तो भैया मेटल के लिए आप सब लोग को जानते हो भैया ना, सभी लोग धातु के लिए मेटल के लिए ये फॉर्मूला पढ़ रखे हो कि भैया जो वर्क फंक्शन होता है वही एच म्यू नॉट होता है, है ना। केवल किसके लिए? मेटल के लिए। नॉन मेटल और मेटलॉइड के लिए ऐसा कोई सीन नहीं है दोस्त। हमेशा phi is equals to H mu naught हो ऐसा जरूरी नहीं है, इसलिए मैं ऐप पर सारी चीजें अच्छे से पहले ही क्लियर करा चुका हूँ पिछले वीडियो में। अब ध्यान से देखो, तो जो फ्रीक्वेंसी नॉट ही चाहिए अपने को वो हो जा रहा है phi divided by H. Phi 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 की वैल्यू है sir two into one point six into ten की power minus nineteen divided by H की वैल्यू दोस्त सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री या सिक्स फोर इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर। एक्चुअल में कई बुक में सिक्स पॉइंट सिक्स टू भी दिख जाएगा, घबराना मत, पॉइंट के दो डिजिट बाद तो उतना ध्यान देना भी नहीं रहता है। तो अब देखो ये 16 है और ये 64 है, 4 में उड़ा दिया है ना, ऐसे ही कैलकुलेशन करनी है दोस्त। फिर ये 2 में उड़ गया और ये 2 एकम 2 खत्म, तो वन बाई टू आ रहा है। वन बाई टू को अपन लिख सकते हैं zero point five into ten की पावर में अब बैलेंस करना है, तो ये माइनस थर्टी फोर ऊपर जाएगा, प्लस थर्टी फोर बन जाएगा। अब माइनस नाइनटीन पहले से है, मतलब अपने को टेन की पावर में क्या मिल जाएगा, पंद्रह मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा, पंद्रह मिल जाएगा। हो गया आंसर। चाहोगे तो इसको फाइव पॉइंट फाइव अराउंड आप लोग का आंसर आ जाएगा। It will be five point five into ten की पावर फोर्टीन हर्ट्ज। क्या होगा, हर्ट्ज, क्योंकि फ्रीक्वेंसी का यूनिट पर सेकेंड बोल सकते हो या हर्ट्ज बोलोगे, ठीक। तो यहाँ तक का सारा चीज मुझे लगता है अच्छे से समझ में आया। नोट करो तो जल्दी से एक बार। चलिए भैया, तो क्लियर है ना भैया यहाँ तक, है ना जी। नेक्स्ट आगे आ जाए क्या? अब ये आप लोग बनाना भाई, फोटोन की ऊर्जा की गणना कीजिए जिसमें प्रति सेकंड, प्रति सेकंड किसका यूनिट होता है, फ्रीक्वेंसी की। तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दे रखा है वाली धातु से नगण्य गतिज ऊर्जा का इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कर सकते हैं। एक बात समझो, आपसे बोल रहा है what will be the energy of photon. Energy of photon मतलब अपने को चाहिए एच म्यू, ये चाहिए। अगर हमसे बोल रहा है कि जो काइनेटिक एनर्जी है ना वो नियरली क्या है, जीरो जूल है, है जी। और फ्रीक्वेंसी जो है ना हमारा फोटॉन की फ्रिक्वेंसी, मतलब जो भी एमिटेड जो इलेक्ट्रॉन है उसकी फ्रिक्वेंसी वो दिया था सर 4.4 इंटू टेन की पावर 14 हर्ट्ज, या पर सेकेंड भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है यार। आइंस्टाइन इक्वेशन सबको याद होता ही है क्या कि H mu is equals to होता है H mu naught plus of kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी नगण्य है, काफ़ी स्मॉल है, तो उसको इग्नोर कर दो। जैसे इग्नोर करोगे तो यहाँ से ध्यान से देखिए कि H mu is equals to H mu naught हो जाएगा। ये सही लोग है ना भाई, ठीक है। क्या पूछा गया है, धातु से नगण्य उस फोटॉन की ऊर्जा की गणना कीजिए। अच्छा, ऊर्जा की गणना करनी है दोस्त, ऊर्जा की गणना, ठीक। तो यहाँ से आप ध्यान से देखिए फ्रीक्वेंसी आप लोग ला पाएँगे, जो कि डायरेक्टली इक्वल भी लिया जा सकता है। अच्छा, एक, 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 एक काम करना दोस्त, यहाँ पर ना इसको फाई के टर्म्स में ही रहने दो ना, कंफ्यूजन क्रिएट हो जा रहा है वहाँ। तो आपको ऊर्जा ही निकालनी है तो डायरेक्टली वर्क फंक्शन ही तो निकालना था, काइनेटिक एनर्जी तो वैसे भी जीरो ले लिया था, वैल्यू रख दो 6.63 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, और फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी तो गिवन था ना, कितना गिवन था, अरे H mu H mu naught तो आपस में बराबर हो गया सब कुछ है जी, अभी तो दोनों आपस में बराबर थे तो बस वो फाइव से इक्वेट करा दिया। इसकी वैल्यू दी हुई है 4.4 इंटू टेन की पावर 14, सॉल्व कर लेना आराम से, बड़े प्यार से आपको इसका उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। क्लियर है सभी लोग को, यूनिट जूल में आएगा और कोई सीन नहीं है। चलो नेक्स्ट अगले सवाल पे आ जाते हैं हम लोग, और इस तरीके से ये वाला पूरा सेगमेंट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। चलो एक सवाल जिसमें सारी चीजें एक साथ आप लोग को निकालनी रहेंगी, प्यार से बनाना है भैया। क्या पूछा गया सवाल को ध्यान से देखो, पूछा गया है एक धातु का कार्यफलन 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, if the work function of any metal is 2 electron volt, मतलब समझ गए sir this is 2 into one point six into ten की power minus nineteen joule. Electron volt को जूल में कैसे कन्वर्ट करना है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन दिख रहा है ना इसका चार्ज को लाके मल्टीप्लाई कर देना। आपतित किया जाता है जिसका तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ आप लोग को दे रखा है। वेवलेंथ आप लोग को किसका वेवलेंथ देखा है, दे रखा है, मेटल के सरफेस का, ठीक है। 500 नैनोमीटर है तो मैं ले लिया भैया 500 नैनोमीटर। ये अपन चाहेंगे तो 5 इंटू टेन की पावर 2 और नैनोमीटर का मतलब होता है 10 की पावर माइनस नाइन, मतलब 5 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर मान के चलना, ठीक है। अच्छी बात है। आप लोग को क्या पूछा जा रहा है, आपको फाइंड करने बोल रहा है दहलीज तरंग दैर्ध्य, मतलब थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ।
lambda naught, ये लाना है पहला सवाल। दूसरा सवाल, प्रकाश इलेक्ट्रॉन की अधिकतम ऊर्जा, मैक्सिमम एनर्जी, ये आप लोग को लाना है। और तीसरा है निरोधी विभव। निरोधी विभव का मतलब होता है स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या भैया? स्टॉपिंग पोटेंशियल। ये तीन चीजें आप लोग को डिटरमाइन करनी है इस सवाल के अंदर। चलो कोई दिक्कत नहीं है। पहले सवाल के अंतर्गत हम लोग आते हैं। पहले सवाल के अंतर्गत अगर आप देखेंगे आपको थ्रेशोल्ड क्या लाना है, वेवलेंथ लाना है, कोई दिक्कत नहीं है भैया। ये जो फाइव पढ़े थे ना, ये फाइव हम लोग एच म्यू नॉट के इक्वल पढ़े थे, है ना, मेटल के लिए। और यहीं से एच म्यू नॉट की जगह पे सी बाई लैम्डा नॉट लिख सकता था मैं। तो मेरे प्यारे साथियों, जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी आएगी, लैम्डा नॉट जो आएगा वो क्या आएगा, तो H C upon phi, H C upon phi, H की value sir six point six three into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की वैल्यू सर थ्री इंटू टेन की power eight metre per second divided by phi. What is the value of phi that was given in the question? This is two into one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। सॉल्व कर लो ना भाई। ये देखो, ये सोलह और ये सोलह चौक चौंसठ, चार में उड़ा दिया, फिर इस दो से इसको भी उड़ा दिया, तो टू इंटू थ्री मतलब नियरली नियरली अगर ध्यान से देखोगे, अप्रोक्सीमेटली आंसर ले रहा हूं ना, तो पहला सवाल जो था थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ वो कितना आ रहा है सर, कुछ तो और बच नहीं रहा ना, तो लगभग सिक्स सिक्स और ये देखो ये सत्ताईस हो जाएगा, सत्ताईस और ये चौबीस है, तो मैं नियरली आसपास का आंसर ले रहा हूं ना, ये मेरा नियरली आंसर आएगा। आया बात समझ में? अप्रोक्सीमेटली आप कैलकुलेटर में लगा के देख लो, इसके आसपास ही आंसर आएगा। चलो अब दूसरे सवाल पे आते हैं। दूसरा सवाल बोलता है प्रकाश इलेक्ट्रॉन की अधिकतम ऊर्जा, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आप लोग को लानी है। तो भैया मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी अगर आप लोग को लानी है, ई के लाना है, ई के is equal to मैंने दो दो तीन तीन फॉर्मूले पढ़ा रखे थे sir, H mu minus H mu naught कर सकते हो। इसी म्यू को अपन चाहे थे H C upon one by lambda minus one by lambda naught भी तो लिखा जा सकता था दोस्त। अब वैल्यूज को रख दीजिए, तो भैया एच की जगह पे six point six three into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की जगह पे थ्री इंटू टेन की power eight divided by divided by lambda और लैम्डा नॉट की वैल्यू आपको पता है। लैम्डा की वैल्यू क्या पता है सर? ये पता है one upon five into ten की power minus seven minus one upon इसकी वैल्यू अभी लाए हो सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सेवन।
अब डाटा को सॉल्व कर लेना, आप लोग को आंसर मिल जाएगा। ठीक, थोड़ा सिंपली सॉल्व करोगे आंसर आराम से मिल जाएगा। अरे टेन की पावर माइनस सेवन को बाहर कर दो डिनोमिनेटर में, ये एक बटा पाँच माइनस एक बटा छः, नीचे तीस आ गया, ऊपर में से छः में से एक गया, कितना बचा, केवल एक बचा, छः में से पाँच गया तो एक बचा, तो एक बटा तीस बच रहा है और नीचे टेन की पावर माइनस सेवन है। उसे एक बटा तीस को मैं तीन से कैंसिल कर दूंगा, नीचे एक बटा दस बचेगा और बगल में टेन की पावर माइनस सेवन मिला जुला के टेन की पावर माइनस सिक्स। तो हमको फाइनल आंसर ही कितना आने वाला है, तो सर ये six point six three into ten की पावर माइनस थर्टी फोर है, नीचे टेन की पावर माइनस सिक्स मिलेगा ओवरऑल। तो जब टेन की पावर माइनस सिक्स मिलेगा ओवरऑल, मैं देख लेना भाई सही तो कर रहा हूँ, वो ऊपर आके प्लस हो जाएगा चौदह, मतलब बीस जूल, इसके आसपास का आप लोग को आंसर मिलेगा। चेक कर लेना, अब थोड़ा अंधाधुनी में, एक तो रात को ऐसे ही तीन बज रहा है तो आंख ऐसे ही जल रहा है, ठीक है, तो थोड़ा एवरेजली आंसर ले लेना, ठीक। चलो तीसरा क्वेश्चन क्या था, निरोधी विभव। तीनों क्वेश्चन इंटर रिलेटेड है ना भाई। ये काइनेटिक एनर्जी आया, स्टॉपिंग पोटेंशियल जो होता है ना, इसको ई वी नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाले फोटॉन्स के इक्वल लिया जाता है। तो जो स्टॉपिंग पोटेंशियल आएगा we not, वो क्या आ जाएगा, ई के अपॉन ई। ई के की वैल्यू अभी लाए थे मेरे ख्याल से, देख लेना भाई अपन सही लाए हैं गलत लाए हैं। डिवाइडेड बाई इलेक्ट्रॉन का चार्ज यही होता है, ठीक है। सॉल्व कर लो फिर से, सोलह चौक चौंसठ, मतलब सीधे सीधे नियरली नियरली हमारे stopping potential four point something something आएगा। चलो फोर पॉइंट वन या टू मान लिया, इंटू टेन की पावर क्या है, माइनस वन, या आप बोल सकते हैं जीरो पॉइंट फोर वोल्ट। पोटेंशियल को किसमें लेते हैं, वोल्ट में। हो गया, सिंपली सॉल्वेबल, ठीक है। तो होप सो यहाँ तक कि सारी चीज़ें अब आप लोग को क्रिस्टल क्लियर हो रही होंगी। तीनों सवाल बन गए हमारे। तो हमने जितने भी आंसर लिए ना अप्रोक्सीमेटली लिए, कभी भी आपको ऑब्जेक्टिव एग्जाम अभी भी देना रहे, कभी भी मान लो सब्जेक्टिव दो ऑब्जेक्टिव दो, तो आप अप्रोक्सीमेटली आंसर पूरे आज़ादी से लेना। हम लोग बस वो अप्रोक्सीमेटली आंसर की जगह पे क-, एकदम एग्जैक्ट आंसर लेने जाते हैं और डरते हैं, बोलते हैं हमसे न्यूमेरिकल नहीं बनता, टफ है न्यूमेरिकल। अरे कुछ नहीं है दोस्त, सोच का नजरिए का फर्क है। देख रहे हो कितना आसान हो जा रहा है कैलकुलेशन और कितना सिंपली हम चीज़ों को डील कर रहे हैं। नहीं ला रहा हम एग्जैक्ट डाटा, बट हाँ ऑप्शन में दिख जाएगा एग्जैक्ट डाटा, आराम से क्लिक कर पाएंगे। तो ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला टॉपिक भी हम लोग कवर कर चुके हैं मॉडर्न फिजिक्स के पार्ट में। अगला टॉपिक अगले क्लास में डील करते हैं, ठीक है। तब तक के लिए इसको अच्छे से कवर करके रखिए आप लोग। All the very best.